Hello everyone, welcome back to Pranshu and mamma. Delivery के बाद हमें क्या खाना है, ये सवाल हर नई मदर को बहुत परेशान करता है, क्योंकि हमें पता होता है कि हम जो भी खाएँगे वो ही हमारे बेबी को दूध के रूप में मिलेगा। इसलिए मदर बड़े प्रेशर में रहती है कि डिलीवरी के बाद आखिर हमें क्या खाना है ताकि हमारे बेबी का ग्रोथ और उसके डेवलपमेंट अच्छे से हो सके। तो आज हम इस वीडियो में यही जानने वाले हैं कि आफ्टर डिलीवरी मदर को क्या खाना है। अगर वीडियो पसंद आएगी तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। आफ्टर डिलीवरी मदर की डाइजेस्टिव सिस्टम थोड़ी सी वीक होती है, मदर का इम्यूनिटी सिस्टम थोड़ा सा कमज़ोर हो जाता है, इसलिए हमें खाने में सबसे ज़्यादा ध्यान देने की जो ज़रूरत है वो हमें स्मॉल एंड फ्रिक्वेंट मील्स लेने की ज़रूरत होती है। मतलब कि थोड़ा थोड़ा करके ज़्यादा बार में खाना है। जैसे जो भी खाना आप दो से तीन बार में खाती थी उसे आप कम से कम छः बार में खाइए। इससे आपका पेट भारी नहीं होगा और आपको, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम भी अच्छे से वर्क करेगा, क्योंकि आपका अभी पाचन प्रक्रिया जो है वो थोड़ी कमज़ोर हो जाती है, इसलिए आप थोड़ा-थोड़ा करके ज़्यादा बार में खाएंगे तो आपका पेट ठीक रहेगा। इसके बाद जो अगली चीज़ बहुत इम्पोर्टेंट होती है वो पानी। पानी आपको आठ से दस ग्लास सिर्फ पानी, प्योर वाटर लेना बहुत ज़रूरी है, एक दिन में आठ से दस ग्लास। इसके अलावा आप नारियल पानी, सूप, छाछ, ये सारी ड्रिंक्स भी ले सकती हैं। इसके बाद कैल्शियम और आयरन का रिक्वायरमेंट भी लैक्टेशन में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। आयरन का रिक्वायरमेंट इसलिए भी बढ़ जाता है क्योंकि डिलीवरी के बाद आपका बहुत सारा ब्लड लॉस होता है और आपको कम से कम तीन महीने तक कैल्शियम और आयरन के सप्लीमेंट्स भी लेने बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। इस आयरन और कैल्शियम का अगर आप अच्छी अच्छी डाइट ले रहे हैं, इसके बाद भी आपको आयरन और कैल्शियम का सप्लीमेंट्स लेना बहुत ज़रूरी होता है, कम से कम तीन महीने। आप आयरन और आयरन और कैल्शियम के सप्लीमेंट्स लेते हैं तो इससे आपकी हड्डियाँ मजबूत होंगी और डिलीवरी के बाद जो हर मदर्स में एक पीठ कमर दर्द की शिकायत होती है वो आपको नहीं देखने को मिलेगी। मदर को दिन में दो बार मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट ज़रूर लेना है, इससे आपका दूध का प्रोडक्शन भी होगा और आपको कैल्शियम भी। सबके साथ आपको हरी सब्जियां और फ्रूट्स लेना भी बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि आपको मिनरल्स और सारे विटामिन्स फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में ही मिलेंगे। तो आप हरी सब्जियां और एक सीजनल फ्रूट्स ज़रूर लीजिए। इसके साथ आपको छिलके वाली दाल का भी सेवन करना बहुत ज़रूरी होता है। छिलके वाली दाल का अगर आप लेते हैं तो इससे आपको फाइबर और प्रोटीन दोनों मिलता है। इन सब के साथ साथ आपको ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स भी लेने की बहुत ज़रूरत होती है क्योंकि बेबी के माइंड और न्यूरो न्यूरो का पूरा डेवलपमेंट ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स फैटी एसिड पर ही आधारित होता है। तो आपको ये सारी चीज़ें लेनी, डिलीवरी के बाद ये सारी चीज़ें ज़रूर लेनी चाहिए। इससे आपके बेबी की ग्रोथ और डेवलपमेंट बहुत अच्छी होगी।